ये देखिए गाइस, बहुत यम्मी टेस्टी बहुत अच्छा नाश्ता बेसन का चीला। तो स्टफ बेसन का चीला है और इसमें स्टफ हमें क्या करना है आप देखते रहिएगा। बस स्टेप वही चीज़ करनी है जिसके बच्चे दीवाने होते हैं आजकल, क्योंकि मैगी वगैरह बच्चे बहुत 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 मन से खाते हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे बनाया हमने। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन का चीला। तो देखिए ये एक कटोरी बेसन हमने ले लिया है, पालक, धनिया, मटर, टमाटर और प्याज, इनको हमने बारीक कट कर लिया है। तो चलिए अब बनाते हैं बैटर। तो हमने अपने बेसन को छान कर ले लिया है। छान कर लेने से गाइस इसमें इम्प्योरिटी होती है वो भी निकल जाती है और बेसन हमारा अच्छा हो जाता है, हल्का हो जाता है छानने से, तो इसका बैटर अच्छा बनता है। तो अब हमने ले लिया एक कटोरी पानी, जिसको हम इसमें ऐड करते हुए इसका हम बना लेंगे एक घोल, ठीक है। तो ये देखिए घोल बन चुका है। इसमें हम ऐड करेंगे अपने वही मसाले जो हमने सब्जियां कट करके रखी थी, प्याज, टमाटर और मटर, पालक, हरी धनिया। जो भी इनमें से सब्जियां आपको पसंद नहीं हैं वो आप हटा सकते हैं, और जो ज़्यादा पसंद है सब्जियां उनकी मात्रा बढ़ा भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और जो सब्जियां अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप अपनी मनचाही सब्जियां ऐड भी कर सकते हैं। तो चलिए अब बनाना हम स्टार्ट करते हैं इसको। पहले स्टार्ट करते हैं मैगी। तो सिंपल हमने हाफ़ कटोरी ले लिया है पानी, हाफ बाउल। इसको इसमें हम आने देंगे बॉयल। और हमारे पास yippee वाली मैगी रखी थी तो हम बस वही ऐड करेंगे। हमने ये देखिए छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ ली है। आप चाहें तो आप ना तोड़ें, अगर आप नहीं भी तोड़ते हैं ना मैगी तब भी बहुत अच्छे से लच्छे बन करके आएंगे, तो जो कि बहुत अच्छे लगेंगे। तो इसमें पानी में डाल देंगे टेस्ट मेकर, जिससे कि आ जाएगा। तो ये देखिए पानी में बॉयल आ चुका है। तो इसमें हम ऐड करेंगे मैगी अपनी। तो इसको भी हम कुक कर लेंगे, मगर फुल कुक नहीं करना है इसको, हम सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी परसेंट कुक करेंगे। तो ये देखिए हमारी ड्राई हो चुकी है मैगी, कुक हो चुकी है। तो इसे अब हम अलग हटा करके रखेंगे और फिर देखते हैं बनाते हैं क्या। तो चलिए ये अपना बैटर में मसाले कुछ देख लेते हैं। लाल मिर्च पाउडर स्वाद के अनुसार, हल्दी पाउडर कलर के लिए, और ये रहा हमारा धनिया पाउडर, ये हमारा नमक। ये हमने वही तीखा चटपटा वाला नमक लिया जो हमने जिसकी रेसिपी हमने दी हुई है। आप इसकी जगह सादा नमक भी ले सकते हैं। ये हमने डाल दिया है थोड़ा सा चाट मसाला, हींग दो से तीन पिंच, क्योंकि बेसन की चीज़ें बना रहे हैं तो हींग ज़रूरी है। और अब इसे हम मिक्स करके अच्छे से बना लेंगे।
ये चाट मसाला बच्चों को बहुत पसंद आता है। ये सब चीज़ें जो बच्चों को बहुत पसंद आती हैं, जो बच्चे ये चीज़ें खाते हैं उन्हें बहुत अच्छा लगता है। तो इसी तरह से हमारे बच्चों को तो बहुत अच्छा, तो मैगी के नाम से तो बहुत अच्छा लगता है, कोई भी चीज़ बना के दे दो। तो ये देखिए इस पर हमने डाला ऑयल, अच्छे से लगाया तवे पर और अपना हम एक लैडल भर करके ये डाल देंगे बैटर जो बना के रखा था और इसे हम दो से तीन मिनट कुक होने देंगे। ठीक है, इसे अच्छे से कुक होने देंगे, दो मिनट तक कुक होने देंगे। उसके बाद देखते हैं हमें क्या करना है। इसको ढक करके दो मिनट कुक कर लेंगे। ये देखिए दो मिनट कुक हो चुका है। तो अब हम मैगी अपनी इस पर स्प्रेड करेंगे अच्छे से। जाइएगा नहीं छोड़कर, अभी देखिएगा कि इसके आगे भी हमें कुछ करना है। तो इस तरह से अच्छे से फैला देंगे मैगी को। हमने फैला दिया है और अब हमें अपने बेसन के बैटर को ऊपर से इसके लगा देना है, जिससे कि मैगी हमारी अंदर स्टफ हो जाए। तो इसे अच्छे से हम फैला देंगे, बिल्कुल कवर कर देंगे, जिससे कि मैगी दिखाई भी ना दे। ये देखिएगा इसको अब हम पलट लेंगे धीरे से। इस तरह से पलटते हुए इसको हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसको हम क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। देखिए बेसन का है और इसमें काफ़ी सारी वेजिटेबल्स पड़ी हैं, तो ये हेल्दी तो बहुत ज़्यादा है। अगर आप वैसे मैगी बना के बच्चों को देते हैं तो वो इतना हेल्दी नहीं होता है, और इस तरह से बना कर देंगे तो इसमें बेसन भी है, सब्जियां भी हैं, तो ये काफ़ी हेल्दी है। इसमें आप पालक वगैरह काफ़ी मात्रा में डाल सकते हैं, तो इस वजह से ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो चलिए सर्व करते हैं। ये देखिए हमने सारे बना तो लिए हैं, लेकिन बच्चों को इतने पसंद आए कि वो एक एक करके सारा ख़त्म करते गए। तो ये देखिए लास्ट बचा है जो कि हम आपको दिखा रहे हैं कट करके। तो ये बिल्कुल कच्चा भी नहीं है और टेस्टी भी बहुत है। ये देखिए आपको हम दिखाते हैं। ये देखिए इसकी स्टफिंग आप देख सकते हैं। अगर आप मैगी तोड़ कर ना डालें तो ये देखिए इस तरह से, जिस तरह से उसमें दिखा था मैगी का एक लच्छा, उसी तरह से सारे लच्छे दिखेंगे। तो हमारे बच्चों को तो इतना पसंद आए कि उन्होंने सारे के सारे ख़त्म ही कर डाले। तो ये रेसिपी आप अपने घर में बनाइए, बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए। बच्चे तो इनके फ़ैन हो जाएंगे आपके, इतना टेस्टी बच्चों को लगता है। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें और अपने कमेंट्स हमें ज़रूर बताएं, जिससे कि हम आगे आप लोगों के लिए क्या रेसिपी लाएं, ये देख सकते हैं क्या रेसिपी लाएं और क्या नहीं, तो प्लीज़ बताएं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.